अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, welcome back to my channel. आज हम आपके लिए Bleachcream बनाएंगे और ये बहुत अच्छी है, Skin को फ़ौरन Bleach करेगी, Skin फ़ौरन फेयर होगी, दाग धब्बे दूर होंगे, Skin ग्लो करेगी और इसे फ़ौरन पता चल जाएगा आपको कि आपकी Skin फेयर हो रही है और दाग धब्बे भी इससे रिमूव होंगे। बहुत आसान और सिंपल इंग्रेडिएंट्स हैं। तो चलते हैं अपने इंग्रेडिएंट्स की तरफ। हमें चाहिए अंडे की सफ़ेदी। अंडे की सफ़ेदी लेंगे हम सिर्फ टू टेबल स्पून। उसमें हम मिलाएंगे lemon juice half table spoon. फिर इसमें हम मिलाएंगे बेकिंग सोडा दो चुटकी, सिर्फ दो चुटकी ही डालिएगा। उसके बाद हनी ऐड करेंगे हाफ़ टेबल स्पून और फिर उसमें हम डालेंगे कॉर्नफ्लोर वन and half table spoon. इन सब चीज़ों को एक बोल में डालेंगे और अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। इतना मिक्स करेंगे कि तमाम इंग्रेडिएंट्स एक हो जाए। अंडे की सफ़ेदी और कॉर्नफ्लोर और तमाम इंग्रेडिएंट्स जो हमने इसमें डाले वो सब मिक्स हो जाएं और अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट बन जाए। या मैं एक बार और रिपीट कर देती हूँ जो मैंने इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए थे। इसमें हम डालेंगे टू टेबल स्पून अंडे की सफ़ेदी, हनी डालेंगे half table spoon, lemon juice half teaspoon, baking soda दो चुटकी, कॉर्नफ्लोर वन and half table spoon. इन सब चीज़ों को मिक्स करेंगे और अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे और अपने फेस को साफ़ करेंगे, ड्राई करेंगे और ड्राई करने के बाद इस मास्क को हम फेस पे लगाएंगे। पूरे फेस पे लगाएं, गर्दन पे लगाएं और उसको छोड़ दें। पाँच मिनट के बाद वो ड्राई हो जाएगा। फिर इसके ऊपर एक दफ़ा और लगाएं और उसको फिर पाँच मिनट के लिए छोड़ दें। जब वो ड्राई हो जाए अच्छा सा तो उसको ठंडे पानी से धो लें। धोने के बाद आप ख़ुद देखिएगा कि आपकी Skin बहुत फेयर हो जाएगी, Clear हो जाएगी और एकनी एकनी के निशान वगैरह आहिस्ता आहिस्ता रिमूव होने लगेंगे। इस रेमेडी को कीजिए और मुझे बताइए कि आपको ये कैसे लगी और अच्छी लगी मेरी वीडियो तो थम्स अप कीजिएगा और कमेंट दीजिएगा और मेरी वीडियो को अपनी फैमिली में शेयर कीजिएगा। इसमें हमने डाला है अंडे की सफ़ेदी जो Skin को टाइट करेगी, फाइन लाइन दूर करेगी और Skin को ब्राइट बनाएगी। इसमें हमने यूज़ किया है baking soda. Baking soda skin के कलर को फेयर करता है, दाग धब्बे दूर करता है और Skin को ब्राइट करता है। इसमें हमने यूज़ किया है lemon juice. Lemon juice natural bleach का काम करता है, Skin को Clear करता है, एकनी एकनी के निशान वगैरह को दूर करता है। इसमें हमने यूज़ किया है शहद। शहद Skin को टाइट करेगा, फाइन लाइन दूर करेगा और Skin को मॉइस्ट रखेगा।
और हमने कॉर्नफ्लोर यूज़ किया है जो Skin के कलर को ब्राइट करेगा, दाग धब्बे दूर करेगा और Skin को हेल्दी रखेगा। इसमें हमने जो भी इंग्रेडिएंट्स डाले हैं सारे बेस्ट हैं और सब Skin के लिए बेहतरीन है। Skin को Clear करने में, फेयर करने में हेल्प करेंगे। तो अब हम चलते हैं अपने हदीस की तरफ। हदीस ये है, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बदतरीन घर वो है जिसमें किसी यतीम से बुरा सलूक किया जाए। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो थम्स अप कीजिएगा, कमेंट दीजिएगा, मेरी वीडियो को अपनी फैमिली में शेयर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मुझे सब्सक्राइब करवाएं। और इसके साथ ही आप मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।